कर्ज फ्री कंपनी शेयर बन गए रॉकेट, दो हजार रुपए के पार पहुंचा भाव, निवेशक गदगद। मल्टीबैगर स्टॉक शेयर बाजार में ज्यादातर निवेशक उस शेयर की तलाश में रहते हैं जिस पर कोई कर्ज न हो। तो आज हम आपको एक ऐसे शेयर के बारे में बता रहे हैं जो कि कर्ज फ्री कंपनी और इस कंपनी के शेयरों ने अपने निवेशकों को मालामाल करने का काम किया है। यह शेयर एस्ट्रल लिमिटेड का है। बता दें कि एस्ट्रल लिमिटेड के शेयरों ने पिछले तीन सालों में मल्टीबैगर रिटर्न दिया है। एस्ट्रल स्टॉक 14 अगस्त 2020 को पाँच सौ अट्ठासी दशमलव शून्य चार रुपये पर बंद हुआ था और आज 16 अगस्त 2023 को यह शेयर 2035 रुपये पर पहुंच गया, यानी तीन साल में इसने 246 परसेंट रिटर्न दिया। दो साल और एक साल की अवधि के दौरान यह स्टॉक क्रमशः 32 परसेंट और 35 परसेंट चढ़ गया। इसकी तुलना में सेंसेक्स तीन वर्षों में बहत्तर दशमलव छह सात परसेंट उछल गया है। मार्केट कैप बढ़कर चौवन हजार तीन सौ छह करोड़ रुपए हुआ। प्लास्टिक पाइप बनाने वाली कंपनी का स्टॉक 28 मार्च 2023 को एक हजार दो सौ सत्तानवे दशमलव नौ शून्य रुपए के निचले स्तर और 4 अगस्त 2023 को दो हजार सत्तावन दशमलव नौ पाँच रुपए के रिकॉर्ड उच्च स्तर पर पहुंच गया। मौजूदा सत्र में एस्ट्रल के शेयर बीएसई पर एक हजार नौ सौ नब्बे दशमलव तीन पाँच रुपये के पिछले बंद स्तर के मुकाबले दो दशमलव दो चार परसेंट बढ़कर दो हजार पैंतीस रुपये के इंट्राडे हाई पर पहुंच गए थे। कंपनी का मार्केट कैप बढ़कर चौवन हजार तीन सौ छह करोड़ रुपए हो गया। तकनीकी के संदर्भ में एस्ट्रल का रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स आरएसआई उनसठ दशमलव नौ पर है, जो दर्शाता है कि स्टॉक न तो ओवरसोल्ड है और न ही ओवरबॉट है। स्टॉक का एक साल का बीटा शून्य दशमलव आठ है, जो इस अवधि के दौरान कम अस्थिरता का संकेत देता है। astral share पाँच दिन, बीस दिन, पचास दिन, एक सौ दिन और दो सौ दिन के मूविंग औसत से अधिक पर कारोबार कर रहे हैं। कंपनी के तिमाही नतीजे। कंपनी ने पहली तिमाही में चौंतीस दशमलव सात पाँच प्रतिशत की वृद्धि के साथ एक सौ उन्नीस दशमलव आठ करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट दर्ज किया, जो एक साल पहले अप्रैल से जून तिमाही के दौरान अट्ठासी दशमलव नौ करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ था। जून तिमाही में परिचालन से राजस्व बढ़कर एक हजार दो सौ पंचानवे दशमलव दो करोड़ रुपए हो गया, जो पिछले वित्त वर्ष की इसी अवधि में एक हजार दो सौ चौबीस दशमलव तीन करोड़ रुपए था। परिचालन लाभ या एबिटडा क्यू इक्कीस में सत्रह दशमलव पाँच चार प्रतिशत बढ़कर दो सौ एक दशमलव छह करोड़ रुपए हो गया, जबकि एक साल पहले की तिमाही में यह एक सौ इकहत्तर दशमलव सात करोड़ रुपए था। बता दें कि कंपनी कर्ज फ्री है।